अमिता बच्चन ने हालखी में अपने शो कौन बने का करोड़ पती में दारचीज की टीम को होस्ट किया था उनकी महमानों में से एक अक्टर सुहाना खान भी थी जिन्होंने हालखी में जोया अक्तर के डिरेक्शन में बनी फिल्म से अपने करियर की शुरबात की है सुहाना आक्टर शारूख खान की बेटी है और उनके पिता और बच्चन सहब ने महभबते और कभी खुशी कभी गम में साथ काम किया है जैसे ही सुहाना हाट सीट पर बैठी अमिता बच्चा ने उनके बच्पन के कुछ किस्से याद किये और शारू के ऐसे रूप का खुलासा किया जो शाया थी एज़ा पेरेंट किसी ने उनका वो अफ़तार देखा होगा जब बिगवी ने उनसे पूछा कि शारू खान और गौरी खान के बीच स्रिक्ट पेरेंट कौन है तो सुहाना खान ने गौरी खान का नाम लिया और उनके जवाब ने बिगवी को चौका दिया फिर उन्होंने एक ऐसा किसा याद किया जब शारू खान ने सुहाना खान को डाठा था उस वक्ट सुहाना खान काफी चोटी थी और उन्हें ये घटना कोच जादा खास याद नहीं थी अमिता बच्चन ने बताया कि सुहाना खान स्वीमिंग पूल के अंदर जाने को लेकर बहुत जादा जिद कर रही थी लेकिन शारुख उसे इसकी अजासत नहीं दे रहे थे अमिता बच्चन के मताबिक आपने कहा था कि आप स्विमिंग करना चाहती हैं लेकिन शारुख ने कहा नहीं आप स्विमिंग नहीं करेंगी जब सुहाना ने कहा कि उन्हें ये बात याद नहीं है तो बच्चन सहब ने आगे कहा उन्होंने आपको भी डाठा था क्योंकि आप बार बार अपनी जित पर अड़े हुए थे कि मुझे सुइमिंग करनी है उन्होंने ये भी कहा कि सुहानासल में तैड़ना नहीं चाहती थी, सिर्फ जित कर रही थी बिगबी ने सजिस्ट किया शारुख खान को इस घटना की बारे में डीटेल में बताना चाहिए सुहाना खान ने कहा कि ये एक अकेला मौका होगा जब उनके पापा यानि कि शारुख खान ने उन्हें ना कहा होगा खैट शारुख के नेचर को जो भी अच्छे से जानता है वो इस किस्से को सुनकर पहली ही बार में समझ गया होगा कि शारुख ने अपनी बटिया को दिल पर पत्थर रखकर डाठा होगा और इस ख़बर के बाहर आने के बाद हर कोई केंग खान के पेरेंट हुटकी तारीफ कर रहा है बता दे कि शोक इस एपिसोड के मंचपर सुहाना खान के साथ डिरेक्टर जोयाकतर, अकसत्यनन्दा, खुशिकापूर, वेदांग, रेना, मिहिर अहुजा और युवराज मेंडा भी नजर आए हैं बता दे कि दार चीज, OTT प्लाटफर्म नेट्फिक्स पर साथ दिसम्बर को रेलीस हो चुकी है